Isaiah भविष्यवाणी का किताब चालीस अध्याय चार और पांच वचन और भी वचनों को हम पढ़ेंगे। Isaiah भविष्यवाणी का किताब चार अध्याय, सॉरी चालीस अध्याय चार और पांच।
हर एक तराई भर दी जाए और हर एक पहाड़ और पहाड़ी गिरा दी जाए। जो टेढ़ा है वह सीधा और जो ऊंचा नीचा है वह चौरस किया जाए। तब यहोवा का तेज प्रगट होगा और सब प्राणी उसको एक संग देखेंगे, क्योंकि यहोवा ने आप ही ऐसा कहा है।
हर एक तराई भर दी जाए, हर एक पहाड़ और पहाड़ी गिरा दी जाए, और जो टेढ़ा है सीधा और जो ऊंचा नीचा है वह चौरस किया जाए। परमेश्वर लोगों को ढूंढ रहे हैं, लोगों का जीवन को बनाना चाहते हैं। लोगों की पुकार होते हैं, अरे परमेश्वर क्या कर रहा है यार, परमेश्वर मेरे प्रॉब्लम को नहीं देख रहे हैं। लोगों के अंदर में यही पुकार होते हैं, क्या प्रभु जी मेरे समस्या को जानते नहीं क्या? लेकिन यहां पर परमेश्वर का इच्छा है कि आपका जीवन में जंगल में मार्ग बनाया जाए। कहां पर? जंगल में। जंगल में परमेश्वर की आवाज आता है, जंगल में। अभी सोचो कोई भी यहां से जाएगा, कोई यहां पास पास पे कोई जंगल है, है जंगल गुजरात में है क्या? कहाँ है? गिर तो बताओ यार कुछ। गिर फॉरेस्ट, वहां पर शेर वगैरह है। ऐसे शेरों के जाके प्रचार करोगे, अरे शेर सबको काट के खा रहे हो, मन तो फिराओ। जंगल में परमेश्वर बातें करे, जंगल में पुकारने वाला क्या आवाज आया। आज मेरे सामने मंगलमय लोग नहीं रहते हैं, हमेशा जंगल वाला ही लोग ही आते हैं कलीसिया में। जंगल में परमेश्वर उपस्थित हो जाते हैं। शेर जैसे लोग हैं, जीवन में कठिनाई को सामना कर रहे हैं, जंगल का जीवन व्यतीत कर रहे हैं। आपके लिए शुभ शुभ संदेश है, जंगल में यहोवा की आवाज सुनाई दे रहा है। आपका जंगल में परमेश्वर मार्ग तैयार कर रहे हैं।
जंगल को मंगल बनाने वाले हैं, महाराजा के लिए welcome board डालने वाले हैं। आज आपका जीवन में जंगल है, मार्ग नहीं है, टेढ़ा मोड़ा है, ऊपर नीचे है, कैसे रहेगा? एक दिन अच्छा से प्रभु की आराधना करने में मन लगता है, दूसरे दिन एकदम जाके गड्ढे में पड़ा रहते हैं और कमाई करते रहते, करते रहते, करते रहते, फिर भी तराई कभी बढ़ते नहीं है। कितना भी कोशिश करो, हड्डी घिस घिस आके मेहनत भी करो, परमेश्वर का आशीष नहीं आ रहा है। पास्टर जी मेरे तराई कभी बढ़ते नहीं है, मेरे तराई बढ़ते नहीं, पहाड़ बढ़ते जा रहा है, कर्जा बढ़ते जा रहा है, पाप बढ़ते जा रहा है, तराई तो बढ़ते नहीं है। जो लोन है वो तो अठना रही, लेकिन दूसरी कर्जा पहाड़ जैसे बढ़ते जा रहा है। जंगल को परमेश्वर मुलाकात करने जा रहे हैं। जंगल दुनिया में एक ही जो संदेश है पापी लोगों के लिए है, यीशु मसीह का संदेश है। ऐसे दुष्ट लोगों के लिए, दुष्ट लोगों को दूसरे धर्मों में हमेशा ये बात होती, दुष्ट को नरक मिलेगा। मैं जब छोटेपन में पांचवी क्लास में पढ़ रहा था, हमारा ऐसे हिंदू स्कूल था वो, वो स्कूल के अंदर मैं देखा काफी सारे पिक्चर डाल के रखते थे, कैसे कैसे नरक में दंड मिलेगा, चोर किया तो उसका हाथों को काटेंगे, व्यभिचार किया तो उसका कानों आँखों को फोड़ देंगे, ऐसे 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 काफी सारे पिक्चर लगा के रखते थे। देखते देखते लड़के लोगों को डर आएगा, कम से कम पाप नहीं करेगा। फिर भी करते नहीं है। हाँ बोलो, करेंगे नहीं करेंगे? थोड़ा बहुत ठीक है, थोड़ा बहुत डिसिप्लिन के लिए सोचते थे लोग, लेकिन किसी का भी ये आदमी सुधर जाएगा, अच्छा हो जाएगा सोचने वाला नहीं रहेगा, कंडम करने वाले रहेंगे। एक मैं पढ़ा था, थॉमस अल्वा एडिसन, कौन है वो? ओनली बल्ब ही बनाए, काफी सारे इन्वेंशन किए उसने। ठीक है, लड़का छोटेपन में था, स्कूल में से एक लेटर लेकर आया, लेटर में ल-, ब-, ब-, लड़का तो पढ़ने नहीं आता है, छोटा लड़का था, लेटर लेकर आया, मम्मी के पास दिया, मम्मी ऐसे ऐसे लेटर दिए स्कूल वाले ने, क्या पढ़ के बताओ। मम्मी ने बोला बेटा ऐसा है, तुम्हारा बारे में टीचर बोल रहे हैं, तुम बहुत जीनियस हो, तुम बहुत होशियार हो, तुमको पढ़ाने वाला हमारा पास बस के, हमारा बस की बात नहीं, हमारा पास ऐसे तुमको सिखाने वाले टीचर्स नहीं है हमारा पास, इसलिए दूसरे कहीं स्कूल ढूंढ लो, हाँ कहीं दूसरे मम्मी से सिखाओ, कहीं करो, ऐसा मम्मी बोल रहे थे। तो लड़का भी चौंक गया, अरे मैं क्या जीनियस है बोल रहे हैं। काफी साल बीत गया, ये घटना होने के बाद कभी सुना कोई लोग आप लोग इस बातों को? हाँ क्या बोलो, क्या हुआ?
फिर उसकी मम्मी मर गई थी।
मम्मी मर गई, उसके बाद
फिर उसको एक डब्बे में लेटर मिलता है।
डब्बे में लेटर मिला, वेरी गुड, क्या था उसमें?
फिर उसमें सारा गलत ही लिखा था कि वो आपके आपका बेटा बहुत मस्ती करता है, आपके बेटा नहीं पढ़ पाता था।
वेरी गुड, कहाँ से सु-, सुना था आप?
फेसबुक में।
हाँ फेसबुक में। देखो फेसबुक में भी अच्छी चीज भी है, टेक्स्ट बुक में, ठीक है, फेसबुक में मैं देखा था, फेसबुक में गलत भी है सही भी है। सही को अगर देखने के लिए आपका कंट्रोल है करने का, नहीं तो नहीं करना। टेक्स्ट बुक में पढ़ा तो देखो काफी साल के बाद फेमस हो गया थॉमस अल्वा एडिसन, प्रसिद्ध हो गए, काफी सारे इन्वेंशन किए फिजिक्स में, ये इफेक्ट, ये इफेक्ट, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, क्या क्या चीज है, काफी सारे चीजों को इन्वेंशन किया। केवल बल्ब नहीं है, सब लोग बल्ब ही बोलेंगे क्योंकि हमको बल्ब ही मालूम है, <laughs> दूसरा चीज नहीं पता रहता है। लेकिन उस आदमी के जीवन के बातों को मैं बता रहा हूं। क्या वो लिखा था मालूम है वो लेटर में? इतना पागल है तुम्हारा लड़का, नालायक है, बेकार है, इसको तो हम पढ़ा नहीं पाएँगे, हम इसको स्कूल से क्या कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, जो करना करो, तुम्हारा लड़का एकदम बकवास है। यही तो कहते हैं शुभ संदेश। ऐसे जो जंगल है, जंगल में से लाइट आ गया यार, जंगल से मंगल बना दिया। मेरा परमेश्वर का कमाल है यार, कमाल है। आज आपके सामने खड़ा हुआ ये थॉमस भी ऐसे ही है।
ये, ये थॉमस है, वो थॉमस एडिसन है। थॉमस नाम वाला काफी सारे लोग बदमाश होते हैं, बाद में परमेश्वर उसको कैसे भी पकड़ लेते हैं। बाइबल का भी थॉमस था, वो भी थोड़ा बदमाशी किया। क्या बदमाशी? जब तक देखेंगे नहीं हम विश्वास नहीं करेंगे, चंगाई करके दिखाओ यार, तभी तो विश्वास करेंगे। सही है ये? सही है बोलो। ऐसे विश्वास करना है। यीशु के चेले लोग अन्य जाति है तो ठीक है यार, विश्वासी साढ़े तीन वर्ष साथ में गुजर चुके हैं, सब देख चुके हैं, फिर भी कह रहा है देखने के बाद ही विश्वास करूँगा। लेकिन वही थॉमस आया भारत देश में, मालूम है, ये एक थॉमस का बीज बोया गया। आज विश्व भर में, केवल इंडिया में नहीं, विश्व भर में स्वर्ग जाएँगे तो पता चलेगा, कम से कम लाख तो होंगे थॉमस लोग। ये एक थॉमस कितना थॉमस हो गया? लाख हो गया। प्रभु जी सेवकाई के शुरुआत में मेरे को बताया, तुम एक थॉमस हो, तुम्हारा द्वारा हजार बनेंगे। भले नाम थॉमस नहीं होंगे, लेकिन आप भी प्रभु का चेले बनेंगे। ये कितने बनेंगे? हजार। ये किसका कुबियत है या? मेरा नहीं, थॉमस एडिसन का कुबियत नहीं है। वो लिखा था ये पागल आदमी है, पागल लड़का है, अंडा पर जाकर बैठ जाता है या अंडा टूट जाएगा। <laughs> ऐसे लड़का कभी देखे अंडा के ऊपर जाके बैठने वाले हैं? बैठा है कि नहीं? क्या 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 वो रिसर्चर था या छोटेपन में। ऐसे आदमी को लोग इनकार किया। जंगल में परमेश्वर की आवाज आया। उस मम्मी का हृदय में अपना बेटा के लिए जो दर्शन था, मेरा बेटा बड़ा बनेगा। और विश्वासी था, ये खास वो तो टेक्स्ट बुक में नहीं होगी। परमेश्वर पर विश्वास करने वाला आदमी है। परमेश्वर उसके द्वारा आज लोग दिवाली बनाते लाइट का भगवान मान के चलते हैं, लेकिन लाइट का पिता ज्योतियों का पिता है, ज्योति का आइडिया दे पाएगा या? ज्योति का आइडिया कौन दिया? ज्योति का परमेश्वर। आज बड़े लोगों के लिए आंटी जी बाइबल कहानी सिखाएँगे। कितने बजे? आठ बजे। ये सब खत्म हो जाएँगे। जो जेंट्स लोग हैं, लेडीज भी है, बड़े लोग जो बाइबल इतना जानकारी, जो जानकारी वाला घर चला जाओ, जो जानकारी में कमी वाले हैं, कहानी अभी तो मैं तो भाषण दे रहा हूं, वहां कहानी दिया जाएगा सुन लेने का, ठीक है। तो देखो कैसे बनाया यार परमेश्वर। जब बोला उजाला हो जाओ, कैसे आ गया उजाला मालूम है? कहां से आया बताओ? எங்கிருந்து வந்தது? वचन, वचन बोला, उनके अंदर से आया उजाला आया। सूरज और चंद्रमा भी जरूरत नहीं है, वो तो फोर्थ डे बनाया गया। कौन सा तारीख, कौन सा दिन? चारवा दिन में। ये भी सिस्टर सिखाएँगे कैसे कैसे बनाए, पहला दिन क्या बनाए, दूसरा दिन क्या बनाए और पांचवा दिन क्या बनाए। जवान बच्चे लोग भी बैठ के सुन सकते हैं जिसका आइडिया नहीं है। कुछ लोग ऐसे क्लास छोड़ के चला जाते हैं, ऐसे बड़ा एक्सपर्ट बन गया करके। क्वेश्चन पूछने से तो यूथ कैंप में पता चला, हाँ सब लोग जीरो मार्क ले रहे हैं। पढ़ो तो या पढ़ो। थॉमस एडिसन का कहानी सुन करके आप सोच रहे मैं भी जीनियस हूँ। <laughs> यस भाई, ब्लेस यू, आप जीनियस बनोगे, मैं आशीष देता हूँ, जीनियस बनोगे यार। लेकिन देखो जरूर तकलीफ हुआ होगा, मम्मी को प्रॉब्लम हुआ होगा। बाद में बोलते मम्मी खुद पढ़ाए, होम स्कूलिंग। लेकिन जम निकल गया, जंगल से मंगल बन गया, सारे विश्व भर के लोगों को उजाला देने वाला एक इंसान बन गए, जिसके बारे में स्कूल वाला ने बोला ये बेकार लड़का है। जंगल में मार्ग तैयार करो, जंगल में आवाज को सुनावो। आज शुभ संदेश सुनाने वाले मेरे भाई बहनों, मेरे सह सेवक लोग, जंगल को ढूंढ लो, बना बना हुआ नहीं मिलेगा। जब इस सेवकाई शुरू किया, मेरे पास कोई भी बना बना नहीं था, बना बना नहीं, एकदम कच्चा पका जंगल। परमेश्वर जंगल में भेजता है, जंगल में बात करते हैं, मंदिर में बात नहीं किया। मालूम है जब यीशु मसीह का सेवकाई शुरू हो रहा था, एक यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहां सेवकाई कर रहा था? बोलो, अरब जंगल में, वहां उपवास प्रार्थना कर रहा था। वहां पर परमेश्वर की आवाज आया। मंदिर में बड़े बड़े धर्मगुरु लोग हैं, बड़े बड़े पद वाले हैं। आज लोग सोच रहे बड़े पद वाला से परमेश्वर बातें करेगा। परमेश्वर का बात करने के लिए एक ईमानदारी, नम्रता, एक टूटे हुआ दिल वाला चाहिए। बस क्या चाहिए? टूटे वाला, कमिटेड, समर्पित इंसान। कुछ भी हो जाए प्रभु के लिए जीऊंगा, ऐसे आदमी था।
जान भी बलिदान दिया। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला, उसका नाम ही बपतिस्मा देने वाला यूहन्ना। अद्भुत रीति से जन्म हुआ मम्मी का बुढ़ेपे में, बुढ़ापे में। नाम क्या है उसके मम्मी का नाम? एलिशा, एलिशबा, वेरी गुड। एलिशबा वो बूढ़ी थी, उस समय में बच्चे हो गया। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला जन्म हुआ। उसके बारे में ऐसा यहाँ पर बता रहे, जंगल में आवाज सुनाई देगा और जंगल में अपना आवाज को सुनाने वाला परमेश्वर, जंगल जैसे आपका जीवन को परमेश्वर मंगल बनाने वाले हैं। आज आपके लिए एक सेवक बन करके मैं आया हूँ जंगल में परमेश्वर की आवाज सुनाने के लिए। हर तरह ही भर दी जाए। ऑलरेडी बना हुआ चीज नहीं है, वो तो है, दूसरे लोग उसकी सेवा का ही करेंगे, लेकिन Mahima AG Church ऐसे करेंगे जहाँ पर गड्ढा है। पास्टर जी वहाँ मैं गया था, वहाँ पूरा गड्ढा है पास्टर जी, वहाँ पूरा पहाड़ है, बहुत रुकावट है। भाई यही हमारा सेवकाई है। क्या सुन रहे मेरे भाई बहन? क्या सेवकाई आपको करना है? बने बने हैं, शहर में जाकर के सब बना गया, सब दूसरे लोग मेहनत करके बहुत सीधा साधा कर दिए है, टेढ़े मोड़े सीधे हो गए, बहुत बढ़िया हो गए। ऐसे लोगों को बैठा करके गीत गाते रहेंगे, उनका भी करना है, मैंने मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ज्यादा जरूरी है जंगल में पड़े हुए लोग हैं, ऊपर नीचे के लोग हैं, टेढ़ा मोड़ा है, जो अफेक्टेड है, थॉमस एडिसन जैसे कंडम्ड है, डिसकंटिन्यूड है, पढ़ाई नहीं हो पाया, ऐसे आदमी है। लेकिन परमेश्वर का आवाज हर तरह ही भर दी जाए, घाटियाँ सभी भर दी जाए, ऊँचे सब ढा दिया जाए, हर गलत चीज रुकावट आज परमेश्वर की आत्मा कार्य कर रहा है। जब वचन बताया जाएगा परमेश्वर के दास लोगों के द्वारा, परमेश्वर के वचन जाएगा, आपका जीवन की पहाड़ों को चुकना चुर कर डालेगा। मेरे बातों को सुनने वाले मेरे भाई बहन, आज एक भविष्यवाणी वचन, आपका जीवन को बदलने वाले वचन, आप अपने बारे में कुछ भी सोच के बैठे होंगे, परमेश्वर आपके पास अपना वचन को भेज रहे हैं। दूसरे आइडिया नहीं, दूसरे कितनी जुगाड़ नहीं, मोटिवेशन नहीं, कितनी सारे ज्ञान की बात नहीं, दुनिया के सिद्धांत नहीं, परमेश्वर का वचन आपके पास आ रहा है। विश्वास करो, यीशु मसीह के बलिदान पर विश्वास करो, तेरे पापों का दंड हो चुका है।
समाप्त हो चुका है, दंड आपके ऊपर नहीं है। जब क्रूस की बलिदान पर विश्वास करेंगे आपके लिए प्रायश्चित हो गया है। यही मेरे जनता को शांति दो, शांति दो, शांति दो। शांति का संदेश देने के लिए हम आ रहे हैं। लोग हमें थप्पड़ मारते हैं, हमें इनकार करते हैं, लेकिन फिर भी परमेश्वर कहते हैं तुम शांति प्रचार करते रहो। शांति का प्रचार करना, लोगों के पास शांति पहुंचाना। लोग परमेश्वर से दूर हो गए, लोग सोच रहे परमेश्वर हमारे ऊपर नफरत कर रहा है। यही पिक्चर था दुनिया वालों के लिए भी, इवन धार्मिक लोगों के लिए भी। वहां तक Isaiah का किताब में 39 चैप्टर तक काफी सारे बातों को पढ़ सकते हो। 40 अध्याय में एक नई चैप्टर शुरू हो रहा है, नया वाचा शुरू हो रहा है। परमेश्वर कहते मेरे जनता को शांति दो, शांति दो। जंगल को मुझे मंगल बनाना है। लोगों को डांटते हुए, लोगों के ऊपर दोष लगाते हुए, लोगों को और भी गड्ढा में गिराना नहीं मैं नहीं चाहता हूं। गड्ढा को भरना चाहता हूं, गड्ढे में से उनको उठाना चाहता हूं, उनका जीवन की पहाड़ों को तोड़ डालना चाहता हूं, टेढ़े मोड़े को सीधा करना चाहता हूं, ऊपर नीचे को चौरस करना चाहता हूं। यही आज का संदेश है। कौन करने वाले हैं? वचन को लगाओ, टेढ़े मोड़े सब सीधा पवित्र आत्मा आपको करेगा, लेकिन आप समर्पित होना है। प्रभु जी मैं कर नहीं पा रहा हूं, अपने आप को सही नहीं कर पा रहा हूं। देखो मैं जवानीपन में प्रभु के पास आया, काफी सारे गड्ढे में से प्रभु मुझे उठाया। कहते हैं ना कोई परिवार में एक ब्लैक शिप बोलते हैं, ब्लैक शिप, ब्लैक मतलब काला वाला वो बात नहीं है, ब्लैक शिप है। हमारे घर में चार लोग थे, बड़े भाई एक बड़ी बहन, दोनों का खाता एकदम क्लियर है, वो लोग कोई गलत किया नहीं है, बहुत अच्छे लोग हैं, पापा के गुड बुक्स में है। और मैं और मेरे और एक छोटी बहन, बड़ी बड़ी बहन मेरे से दो साल बड़ी, हम लोगों का ही थोड़ा डगमगाने वाले जीवन थे। खास करके मेरा तो बहुत नाम बदनाम था। हमारे रिश्तेदारों से भी किसी को भी पूछेगा तो पताएंगे, अरे छोटापन में बहुत बदमाश था यार, ऐसे मेरा नाम था। लेकिन परमेश्वर मुझे ऐसा नहीं देखा, परमेश्वर मुझे अलग ढंग से देखा, मेरे जीवन को बदला, मेरे जीवन में काम किया।
मैं तो कर नहीं पा रहा था। कभी कभी मैं सोच रहा था, प्रभु मेरे जीवन तो बदल नहीं पा रहे हैं, आज रात को मुझे ले लीजिए, कम से कम मैं पाप करने बगैर स्वर्ग तो आ जाऊँगा। कितने उम्र में ऐसे प्रार्थना करेंगे? हाँ, कितने उम्र का लड़का ऐसा प्रार्थना करेगा? हाँ, सत्रह अठारह वर्ष में ऐसे बेवकूफी प्रार्थना किया मैंने। और सोच रहे थे प्रभु जी इस रात को मैं सो रहा हूं, मेरे हृदय में कुछ ऑपरेशन कर दीजिए, मैं सुबह उठूँगा तो एकदम पवित्र इंसान बन के रहना चाहता हूं। अभी आंटी को पता नहीं, अभी पता चल रहा है। सुबह उठकर देखा तो अरे वही है यार, बदला नहीं है, प्रभु जी ने कुछ किया नहीं है। मैं सोचा रात में ऐसे कर देंगे कुछ। इसलिए श्रीधर सही बोला, आपके सहयोग के साथ ही परमेश्वर करेंगे, ऐसा नहीं ऑपरेशन कर देंगे आपको बेहोश करा के। कभी कभी ये भी करते हैं, आत्मा से स्लेन हो जाते हैं, लोगों के जीवन बदल जाता है, लेकिन वचन ही जीवन को बदलेगा। क्या वच-, जीव-, जीवन को बदलेगा? वचन से। वचन को स्वीकार करोगे, यही हम प्रचार कर रहे हैं। सारे प्राणी घास है, उसकी शोभा घास का फूल है। क्या है? फूल। कोई रेड कलर के होंगे, कोई येलो कलर के होंगे, ब्लैक कलर के होंगे, फूल तो फूल ही है यार। अलग अलग रंग क्यों ना हो, आज रहेगा कल खत्म हो जाएगा। लेकिन कहते हैं हमारा परमेश्वर का वचन कभी नहीं खत्म होगा। देखो, अच्छा संदेश शुरू करके बोल रहा, अरे तुम लोग मर जाने वाले हो, कैसे रहेगा? हाँ, संदेश तो शुरू करें, शांति दो शांति दो। पहला वचन पढ़ना, पहला और दूसरा, Isaiah चालीस का
तुम्हारा परमेश्वर यह कहता है, मेरी प्रजा को शांति दो, शांति। यरूशलेम से शांति की बातें कहो और उससे पुकार कर कहो कि तेरी कठिन सेवा पूरी हुई है, तेरे अधर्म का दंड अंगीकार किया गया है। यहोवा के हाथ से तू अपने सब पापों का दुना दंड पा चुका है।
हो गया। बोलते हैं यहां तो पुराना वाचा की बात है, वहां पर लोगों को दंड भुगतना पड़ा, वहां पर उनके ऊपर जो जो दंड च-, जरूरत देना पड़ा। लेकिन अभी नया वाचा में हम आ गए हैं, हमारा दंड को यीशु मसीह ले लिया है, उसके कारण आपका कर्जा दो गुना, कितना गुना? क्लियर परमेश्वर बोलते हैं।
आपको अश्योरेंस दिलाने के लिए, आपको हिम्मत दिलाने के लिए। अगर आपका हजार पाप है, कितना पाप है? हजार। कितना पेमेंट हो गए? पांच सौ। डबल और ऑफ? ऑफ कितना होता है? हजार का ऑफ पांच सौ। हजार का डबल कितना होता है? ज्यादा ही दे दिया, जाओ या आने का नहीं, तुम हजार मांग रहे थे, लेके जाओ दो हजार, डबल दे दिया, यहाँ खाता क्लियर कर दिए। शैतान दोष नहीं लगा पाएंगे, कोई भी दुनिया दोष नहीं लगा पाएंगे, केवल आपका विवेक मन दोष लगा रहा है। इस विवेक मन को शांति देने के लिए परमेश्वर के वचन बताया जा रहा है, तेरे ऊपर मैं नाराज में नहीं हूं। परमेश्वर आपके ऊपर नाराज में नहीं है। अगर आप विश्वास करेंगे, अगर उस प्रेम के अधीन में आ जाएंगे, अगर उसके नाम को पुकारेंगे, परमेश्वर आपको प्रेम देना चाहते हैं, परमेश्वर आपको शांति देना चाहते हैं, शांति शांति देना चाहते हैं। हर तराई भर दी जाए, हर पहाड़ हटा दिए जाएगा, आज हो जाएगा। आज परमेश्वर की आत्मा मेरे द्वारा बातें कर रहे हैं। इस वचन को जब प्रिपेयर कर रहा था, मैं तड़पते हुए प्रार्थना किया, प्रभु मैं कितना भाषण देता रहूं, एक घंटा दो घंटा चिल्ला करके, लेकिन मेरे से नहीं होगा प्रभु। आपका प्रेम लोगों के जीवन में जो जो पहाड़ मैं नहीं जानता उसको हटाने के लिए तेरा वचन को भेजिए। मेरे भाई लोग, बच्चे लोग वचन को स्वीकार करें, उस वचन के द्वारा जीवन बदल जाए। सारे प्राणी घास है, मतलब कितने भी वैभव है, कितने भी पैसे है, धन दौलत है, पढ़ाई है, नौकरी है, सब थोड़े समय का है, लेकिन हमारा परमेश्वर का वचन सदा रहने वाले। यही Isaiah का वचन को पतरस कोटेशन दे रहा है। यहां पर Isaiah में आप पढ़ सकते हो, सात आठ में, सात और आठ।
जब यहोवा की सांस उस पर चलती है तब घास सूख जाती है और फूल मुरझा जाता है।
मुरझा जाता है। हम्म।
निसंदेह प्रजा घास है, घास तो सूख जाती और फूल मुरझा जाता है, परंतु हमारे परमेश्वर का वचन सदैव अटल रहेगा।
यही शुभ संदेश है।
आपके पास कमी है, आपके पास प्रॉब्लम है, लेकिन परमेश्वर का वचन है, सुसमाचार है, गुड न्यूज है। गुड न्यूज ये नहीं है प्रभु आपको अभी नरक में डाल देंगे, ये गुड न्यूज नहीं होगा, ये बैड न्यूज है। वो तो सही है, वो न्यूज भी सही है, वो न्यूज भी सच है। किसके लिए है? जो गुड न्यूज को रिजेक्ट करेगा उनके लिए क्या न्यूज है? सुसमाचार। इसलिए पौलुस बोल रहे हैं जीवन का सुगंध फैलाते हैं। कुछ लोगों को क्या होता है? जीवन का सुगंध मिलता है। कुछ लोगों को मृत्यु का दुर्गंध है, दुर्गंध होता है। कुछ लोगों को जीसस, क्रिश्चियन ये सब सुनने से उनके चक्कर लगने लगता है, दुर्गंध लगता है, नाश होने वाला के लिए मूर्खता है। आज अटल रहने वाला वचन है। यही वचन को, यही बातों को पतरस अपने किताब में बता रहे, नया जन्म के बारे में, न्यू क्रिएशन के बात कर रहे हैं। पहला पतरस पहला अध्याय तेईस, चौबीस, पच्चीस।
क्योंकि तुमने नाशवान नहीं पर अविनाशी बीज से परमेश्वर के जीवते और सदा ठहरने वाले वचन के द्वारा नया जन्म पाया है।
वहाँ पर बोल रहे हैं सदा रहने वाले वचन है, जीवनदायक वचन है। कौन सा वचन है? जीवित वचन। वही आपका जीवन में काम करने दो। आपका टेढ़ापन को, ऊपर नीचे को, पहाड़ों को, तराइयों को, कुछ भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्यूशन वचन का अंदर जीवन है, सदा रहेगा। लोगों की आइडिया बदल जाएगा। मालूम है एक जमाने में लोग क्या सोच रहे थे मालूम है? पृथ्वी पर में से लोग जाने के लिए डरते थे, कोई दूर देश में जाते नहीं। वो सोच रहे थे हम जाते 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 जाएँगे, पृथ्वी से जाते रहेंगे, क्या होगा, हम जाकर के ऊपर से गिरते ऐसा, इसलिए ज्यादा दूर जाते नहीं। इवन उस जमाने के साइंटिस्ट भी सोच रहे थे दुनिया फ्लैट है। क्या है? फ्लैट। लेकिन बाइबल पहले से बता दिए दुनिया फ्लैट नहीं है, दुनिया गोल है। मालूम है? यहीं पर लिखा है, Isaiah चालीस में पढ़ो, कहाँ पर है? होशियार है तो फट से निकाल के पढ़ो। बाईस वचन, चालीस का बाईस।
यह वह है जो पृथ्वी के घेरे के ऊपर आकाशमंडल पर विराजमान है।
विराजमान पृथ्वी के गोल के ऊपर, सर्कल के ऊपर, पृथ्वी गोल करके बाइबल पहले से बता दिए। लेकिन लोग सोच रहे थे अरे फ्लैट है। परमेश्वर सब जानते हैं। लोग परमेश्वर को सिखाने के लिए कोशिश करते हैं। परमेश्वर बोलते हैं ऐसे करो, नहीं प्रभु ऐसा आचार आएगा, नहीं पास्टर जी आप नहीं समझ रहे हो, वो आपका केस अलग है, हमारा केस अलग है, हम लोग तो कर्जा करके ही जाएँगे। आप बोल रहे कर्जा ना लो, कर्जा अरे साहब चलेगा नहीं, आपका तो सेंट्रल गवर्नमेंट का नौकरी था आपके पास। मैं बताऊं, मेरा सेंट्रल गवर्नमेंट नौकरी में मेरे साथ कितने लोग कर्जा में लेकर के कर्जा में डूब गए लोग भी हैं। और मेरे पास भी आके कर्जा मांगा था एक आदमी पचास हजार, अगर मैं दिया होता तो पचास हजार गड्ढा में चला जाता। कितने लोगों को धोखा दिया। ऐसे लोग होते हैं। देखो प्रॉब्लम इंसान के हृदय में है। इंसान सोचते मैं ज्यादा कमाई करूँगा, हम दोनों नौकरी में चला जाएँगे और हड्डी घिस घिस के कमाई कर देंगे, हो जाएगा। नहीं मेरा भाई, मेरे बहन, आपके अंदर दुष्ट आत्मा को दूर करो। दुष्ट आत्मा पहाड़ जैसे बैठे हुए हैं, खाना खाते रहता है वो। मोहल्ले में कुछ कीड़ा होते हैं, आपके पेट के अंदर कोई कीड़ा होते हैं, कोई अच्छे होते हैं, कोई खराब होते हैं। खराब कीड़ा क्या करेगा मालूम है? क्या करेगा? खराब करेगा या कैसे करेगा? आपका जो चाहिए शक्तिशाली चीज वो का करके बढ़ते चला जाएँगे, बढ़ते चला जाएँगे। आप दुबले पतले होते रहेंगे। डॉक्टर बोला अरे क्या हुआ है लड़का इतना दुबले हो गए, बहुत बहुत मोटा तगड़ा था यहाँ। ऐसे है दुष्ट आत्मा कमाई को कारा या कमाई को कारा। दुष्ट आत्मा आने से खाते खा जाएगा, खा जाएगा। एक दास का टेस्टिमनी बता रहे थे, एक बहन के अंदर अशुद्ध आत्मा, वहाँ पर बड़े मीटिंग था, ऐसे ऐसे कारपेट डाले हुए थे। दुष्ट आत्मा उसके अंदर से क्या करे, कारपेट को खा रही है, हाँ काट काट के जानवर जैसे। दुष्ट आत्मा लोगों को जीवन को नाश करता है। आपका कमाई को खाने वाला दुष्ट आत्मा कहाँ है? भागाओ उसको। आप कितना भी कमाई करने से भी ऊपर डालते जाएँगे, नीचे जलते बाइबल में लिखा है, பொத்தலான பையில போடுறீங்கடா, என்ன பை இருக்கா பைபிள்ல? படிச்சிருக்கீங்களா? पढ़ेंगे, பைபிள पढ़ेंगे दयसेது। बाइबल तो पढ़ो यार। आप लोग सोचे हम हिंदू है पास्टर जी, अरे हिंदू अभी हिंदू नहीं, तुम मसीह में आ गए तो नई सृष्टि, पढ़ना पड़ेगा यार। बाइबल स्कूल आ गए, स्टूडेंट्स बन गए, ऐसी ऐसी चीज पढ़ो तभी तो ज्ञान आएगा। बाइबल कहते हैं तुम ऐसे छेद वाला बैग में डाल रहे हो, तेली में ऊपर से डालते जा रहे हो, नीचे से ज्ञान पाओ। जो दुष्टात्मा कार आपके कमाई को, उसको जड़ करके भगा दो, वचन से मारो उसको। मैं पूंछ नहीं रहूँगा, मैं क्या रहूँगा? सिर बनूँगा, कर्जा नहीं लूँगा, मैं कर्जा दूँगा। कल मैं सोच रहा था, अरे यूट्यूब के लिए इतना सेवा इतना हम कर रहे हैं, यूट्यूब वाला हमको धोखा दे रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट भी डाल दे रहे हैं, और इतना कहाँ नहीं हो पा रहा है हम लोग का, कितना मेहनत से गाना बना रहे, बना रहे हैं। तो मेरे अंदर एक ऐसा एक दर्शन आया, अरे यूट्यूब क्या बनना है, तुम माई ट्यूब बनाओ ना, तुम <laughs> क्या ट्यूब, माई ट्यूब बनाएँगे या हमारा बच्चों लोग बनाएँगे, मैं दर्शन दे दे रहा हूँ बस। क्या tube? My tube. Mahima AG Church वाला माई ट्यूब बनाओ। समझ में आया कि ना? ऐसे देख रहे हो कि नया भाषा बोल रहा हूं, हिंदी भाषा ही बोल रहा हूं। यूट्यूब भी तो कोई इंसान ने तो बनाया, हम उसकी दया में पड़े रहते हैं, हम क्यों नहीं बना पाएँगे? ऐसे बड़ा दर्शन देखोगे, एक स्वप्न है, एक दिन जरूर पूरा हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। थॉमस एडिसन ने स्वप्न देखा या मेहनत भी किया। मालूम है एक बार उसके और भी कहानी मैंने सुना था, काफी सारे रिसर्च किया था, काफी सारे लिखा हुआ था, घर में आग लग गया, क्या हो गया? अच्छा है। <laughs> काफी सारे मेहनत रिसर्च सब आग में जल गया। बहुत लोग बोले थॉमस जी इतना निराश हो गए होंगे आपने। उसने क्या किया, एक नया चैप्टर शुरू किया। अगर आपके जीवन में सत्यानाश हो गया तो भी मेरा परमेश्वर ताकतवर है, ज्ञानवान है, उसको विश्वास करने वाले कभी लज्जित नहीं होंगे। शैतान ने किया या बात तो सही है, शैतान ने किया। वो टीचर के हाथों से लेटर आया, सही है वो, प्रेम है ये। छोटे बच्चों को ऐसे मम्मी के पास लेटर भेजना शैतान ने किया, लेकिन परमेश्वर शैतान के कामों को नाश करने के लिए आया है। जल गया आग में, लेकिन थॉमस ने उठ गया, बोला मैं नहीं छोड़ूँगा, मेरा शक्ति देने वाला परमेश्वर से मैं सब कुछ कर सकता। वापस लिखा, वापस यार मेहनत किए। सारे आप लोग जानते हो फिजिक्स फार्मूला। अभी हमें रटन मारने में प्रॉब्लम हो रहा है, <laughs> रटन मारने के लिए तुमको प्रॉब्लम हो रहा है। वो तो शुरुआत में वही क्रिएटर बना रहा है वो क्रिएशन मुश्किल है। अभी गीत बना दिए, ट्यून बना दिए, लिरिक्स बना दिए, गाने के लिए इजी है, बनाना का इजी है। कौन सा इजी है? कुछ लोग गाने में भी तकलीफ होता है, कोई बात नहीं है, <laughs> लेकिन वो भी कुबियत है, प्रभु ने दिए हैं। तो बनाने में मुश्किल होता है, या बनाने वालों को इज्जत करो, बनाएँगे तो गाओ उसको अच्छी तरह। प्रभु ने दिया ऐसे गाना आपके आत्मिक जीवन में आगे बढ़ाने के लिए। ऐसा सब टूट गया, सब नुकसान हो गए, वापस शुरू किया। जीवन में हार नहीं मानने का, जीवन के एकदम ऐसे ऐसे हीरो लोग कैसे बनते हैं मालूम है? ऐसे ऐसे मेकअप करके, ऐसे ऐसे करके हीरो नहीं बनते वो। हाँ, छोटापन में मैं ऐसे करते थे, फिल्म वाला को देखते थे, ऐसा ऐसा मेरा हेयर स्टाइल, मेरे पास फोटो है, குருவி கூடு என்கிட்ட இருக்குது பாருங்க, அவ்வளோ அழகா இருப்பேன் நான் அதில். बहुत नाइन्थ स्टैंडर्ड में ऐसा मोटा मोटा नहीं आज के जैसे बच्चे लोग जैसे, अच्छा आशीष हो, मोटा मत बनाओ। तो इतना दुबला पतला था, एकदम हेयर स्टाइल था, काट रहा ना उंगली, कुर्वी कूड़े ऐसे ऐसे डिंगा मार रहा था, लेकिन उससे मैं हीरो नहीं बन पाया। पाप में गिर गया, मोह माया में फंस गया, शैतान तीर मारा, वचन नहीं था, ज्ञान नहीं था, सामना करने के लिए हिम्मत नहीं था, बेवकूफ बन करके उसके जाल में फंस गया। या हीरो बनने के लिए कोशिश मत करो अपना आप से, परमेश्वर आपको बनाएँगे, वचन से ज्ञान सिखाएँगे, वचन हर चीज को परख कर देखेगा, सही मार्ग में चलाएगा, तराई को भर देगा। परमेश्वर सब जानते हैं। लोगों के मन में यही बात होती है, परमेश्वर क्या कर रहा है यार? परमेश्वर तो वचन भेज रहे हैं। परमेश्वर अपना पुत्र को भेजा, इसी से अपना प्रेम को प्रकट किया। ये क्यों होना में पढ़ रहे हैं, परमेश्वर का प्रेम इससे प्रकट हुआ, हमारे लिए अपना बेटे को भेजा, हमारे लिए बलिदान होने के लिए, इससे प्रेम प्रकट हुआ। परमेश्वर ने कर दिया, आपके पापों के लिए प्रायश्चित कर दिया है। अभी बोल रहे हैं शांति ले लो, चंगाई को ले लो, उद्धार को ले लो, क्षमा का ले लो। शांति, शांति जब ले लेंगे, इस वचन काम करने देंगे, ऊपर नीचे सीधा हो जाएगा, टेढ़े मोड़े सीधा हो जाएगा, जो भी बातें हैं तराई भर दिया जाएगा और पहाड़ अट्ठा दिया जाएगा। हमारा परमेश्वर महान है या महान। इसमें आगे बढ़ोगे तो पता चलेगा। हर तारे को नाम लेकर बुला रहे हैं। कैसे कर रहे हैं? नाम लेकर। आओ आओ प्रीतम आओ, प्रिंस आओ, ऐसे स्टार्स को बुला रहे हैं। इंसान स्टार्स को नाम भी रख रहे हैं मालूम है। लेकिन कितने आपको मैं प्रिपेयर करके आने वाले थे, टाइम नहीं मिला, पढ़ लेना कहीं साइंस जर्नल्स में, कहीं गूगल में भी। माइक्रो वर्ल्ड मैक्रो वर्ल्ड में जाओगे, चौंक जाओगे। हम लोग तो एक बाल्टी में पानी का एक बूंद बन जाएँगे। पूरा देश, यही यशायाह बता रहे हैं, पूरा देश कैसे रहेगा मालूम है परमेश्वर की नजरों में? बाल्टी में दिखाई देगा, बाल्टी में एक बूंद पानी। पूरा देश की बातें कर रहे हैं लोग। बोले हम देश को विकसित करा दिए, ये करा दिए, ये करा दिए, हमारा देश बड़ा है, मेरा भारत महान। अरे तेरा भारत एक बूंद है। अमेरिका वाले हमारा अमेरिका महान, अमेरिका एक बूंद है। और वो बूंद को परमेश्वर गरम भेजेंगे, बूंद भी गायब हो जाएगा। ये एक बीमारी से कितने देशों को हिला दिया यार। परमेश्वर की तुलना में क्या करोगे? अपने हाथों से समुद्र को नापता है, हथेली से थाम लेता है, एक एक बूंद का पानी को भी हिसाब किताब रखता है, एक एक मिट्टी का धूल को भी वेट को जानता है। पृथ्वी का वेट कैसे है मालूम है? How you will calculate weight of the earth? कौन सा स्केल में डालोगे यार? बोलो, कुछ तो चलाओ या इंजन चलाओ, दिमाग चलाओ। नहीं है स्केल, नहीं है, लेकिन दिमाग है, स्फीयर है, समझ लो स्फीयर। स्फीयर में इतना जगह में मिट्टी में इतना वेट हो गए तो पूरा स्फीयर में वेट कितना, उसमें कुछ करेक्शंस लगाने पड़ेंगे, एरर्स होगी। कुछ जगह में पत्थर है, कुछ जगह में मिट्टी है, किस जगह में पानी है। कैलकुलेट किया या इंसान ने, तराजू में लगा कर नहीं।
बता रहा हूं ना, बत्ती जल गए कि नहीं? <laughs> कैलकुलेट करके देखो। <laughs> Mahima AG Church वाला पृथ्वी का वेट कैलकुलेट कर लिया यार, <laughs> और माई ट्यूब चैनल भी शुरू कर दिया यार, कमाल कर दिया। यूट्यूब के लिए तड़प रहे हो, अभी हमारा पास क्या आ गया? माई ट्यूब। सब लोग हमको बोल रहे हैं, अरे हमको भी माई ट्यूब में ये पॉसिबल है। ऐसे आपको मोटिवेशन करा के छोड़ने के लिए नहीं, पॉसिबल है। महासागर को किसने नापा? गाना गाते हैं, मैं तेरे संग हूँ मत डर। को सम्मति दी है, किसी ने ज्ञान सिखाया, अपनी बुद्धि से सारी सृष्टि को बोलो किसी ने रचाया। और एक तारे का नाम लेकर जो बुलाता है, और एक तारे का नाम लेकर वह बुलाता है, वही प्रतिदिन तेरा बोझ उठाता है, वही प्रतिदिन तेरा बोझ उठाता है। महासागर को बोलो किसने अपने चुल्लू से मापा, आसमां को बोलो किसने अपनी हथेली से नापा। मेरी तुलना किससे करोगे, किसके समान समझोगे? मेरी तुलना किससे करोगे, किसके समान समझोगे? कौन है मेरे समान, किसने किए ऐसे काम? कौन है मेरे समान, किसने किए ऐसे काम? मैं तेरे संग ओ मत डर, मैं तेरा परमेश्वर ओ मत ताक इधर उधर, मैं तुझे दृढ़ करूंगा, तेरी मदद करूंगा, मैं तुझे दृढ़ करूंगा, तेरी मदद करूंगा। अपनी धर्मी हाथ से तुझे संभाले रहूंगा, अपने धर्मी हाथों से तुझे संभाल।
ऐसे गीत को रटन मारो। लिख रहे हैं, शस्त्र जितनी हानि के लिए तेरे विरोध में बनेंगे, है कि नहीं? थॉमसन के विरोध में बना गया नहीं लठर, तो यहाँ पर लिख रहे हैं सफल न होंगे, व्यर्थ सब ठहरेंगे। मुद्दई होकर लोग तुझ पर नालिश जितनी करेंगे सभी तुझसे हार जाएँगे। ऐसे ऐसे गीत है प्रभु का दास विल्सन जॉर्ज ने रचाया। ऐसे केवल म्यूजिक के लिए नहीं, ऐसे केवल सुनने के लिए नहीं है। विश्वास करो या विश्वास करो, विश्वास करने वालों के लिए संभव है। Isaiah 40 अध्याय को घर पे जाके पढ़ना, ऑलरेडी मेरा टाइम हो गया है। उसमें लिख रहे हैं लोग क्या कर रहे हैं। अमीर लोग चांदी से मूर्ति बनाते हैं और उसे अमीर लोग सोना से बनाते हैं, और गरीब लोग लकड़ा से बनाते हैं, नहीं तो बालू से बनाते हैं, रेती से अपना भगवान बोलते मुझे बचाओ, हमने बनाया, हमने कोई सिस्टम बना दिए, और सोच रहे वो हमें बचाएगा। हमने बना दिया रिलीजन, हमने बना दिए, मनुष्य को भगवान बना दिए, हमें नहीं बचा पाएगा। वो परमेश्वर की तुलना में नहीं आएँगे। तारागण को बुलाने वाले परमेश्वर, एक भी मिस नहीं होगी, एक भी उसके ट्रैक से नहीं हटेंगे। मालूम है जो पृथ्वी पर हम रहते हैं, ये पृथ्वी क्या कर रहा है? किसके आ, आ, किसके सूरज की चारों तरफ घूमते रहता है। टोटल सोलर, सोलर सिस्टम जितने भी है, मालूम है ये सब ट्रैवल कर रहा है, सब ट्रैवल, ये अंदर से ट्रैवल तो हो रहा है, और चंद्रमा क्या कर रहा है? धरती को रोटेट कर रहा है, धरती का, और, और ध-, धरती जो है सूरज के ऊपर रोटेट कर रहा है। लेकिन ये सारे चीज सब कुल मिला करके कहाँ रोटेट कर रहा है? किसी को जाते रहता है यार। एक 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 ट्रैक है, एक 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 नाम है, एक भी मिस नहीं होगी। कोई भी चीज भी परमेश्वर से छुपी हुई नहीं रहेगा। आपका जीवन की प्रॉब्लम के बारे में आप सोच रहे हो, मेरे परमेश्वर मेरे न्याय का चिंता नहीं करता है, मेरा मार्ग परमेश्वर से छिपा हुआ है, क्योंकि मैं जंगल में रहता हूं। कोई लोग बोलते हैं, अरे पास्टर जी हमारा कोई आप पूछने वाला ही नहीं, हमारा कोई जान पहचान है नहीं, हमारा कोई रिश्तेदार नहीं, हम जंगल में पड़े हैं। अच्छा है तुम वहां चला गए हो, जंगल में परमेश्वर आपको मुलाकात करेगा।
जब मैं ट्वेल्थ पास हो गए थे, अच्छा मार्क आ गए, मेरे पापा चेन्नई में ले गए। हमारा एक रिश्तेदार है, बड़े इंजीनियर है वो, उस जमाने में इंजीनियर होते थे, बड़ा होते, उसके पास अधिकार होते, चीफ इंजीनियर था उस जमाने में। मिलने के लिए गए, बोला मेरे बेटा इंजीनियरिंग के अप्लाई किया है, उसको चेन्नई में मिल जाने के लिए थोड़ा कीजिएगा। क्योंकि क्या ये तो मार्क तो है, मेरे को मिलने वाला ही था, चेन्नई वाला कॉलेज में दे भी सकता था, उसके पास अथॉरिटी था। लेकिन उसने बोला कि वो हमारा मम्मी का संबंध दूर रिश्तेदार है। बोला नहीं नहीं ऐसा नहीं ब्रदर, ऐसा नहीं होता है, बेटा को चेन्नई में बर्बाद हो जाएगा, दूसरे जगह में अच्छे जगह पे मैं डाल देता हूँ। पापा ने भी ज्यादा कुछ बोला नहीं। <laughs> बाद में आ गया कोयम्बटूर। क्या आ गया? चेन्नई होता था हमारा, बस में जाके आ जाते, मम्मी के गोद में घूमते रहते हैं। लेकिन वहाँ चला गया 600 किलोमीटर दूर। कहाँ पर? 600 किलोमीटर दूर, वहाँ कोई नहीं है। रोना आता है। First year students, second year, third year, fourth year, fifth year, बड़े बड़े लोग हमको रैगिंग करते थे। मोहल्ले में बोलेंगे, सामने मेडिकल कॉलेज लड़की लोग होते हैं, वो लड़की को कुछ करके आना, लड़की के पास जाने करने लगेंगे, वो मुझे थप्पड़ मारेंगे, नहीं करेंगे तो ये थप्पड़ मारेगा, गंदा गंदा बोलवाएगा। कभी ऐसे शब्द सुना भी नहीं मैंने, ऐसे ऐसे रोना आता था। जंगल में, कहाँ जंगल में फंस गए आ। लेकिन जंगल में मंगल बनाने वाला मेरे परमेश्वर, मेरे कमरा में एक सीनियर साहब आए, अगस्टिन नाम है उसका, के हमारा सीनियर जब कुमार है उसका नाम भी। आया तो मैं छुपने लगा, मैं डर गया, अरे सीनियर आ रहा है, रैगिंग करेगा। <laughs> वो रैगिंग नहीं किया, उसने मेरे को धमकी दिया, तुम क्यों कर रहे हो, चर्च जा रहे कि नहीं? मैं बोला नहीं नहीं साहब, डर लग रहा है, सीनियर लोग हमको रैगिंग कर लेंगे, चिंता मत कर, मेरे साथ चलना, मैं लेके जाऊँगा। प्रेम से लेके गया एक मीटिंग में। जंगल में परमेश्वर की आवाज मिला। मम्मी का गोद में आराम से रहते थे, हीरोगिरी बना करके घूम रहे थे। परमेश्वर को मालूम है इस बच्चा को जंगल में ही मैं मंगल बना सकूँगा। वहाँ फेंक दिया, वहाँ का पानी के वजह से बाल भी उड़ गया। <laughs> चलने में होता था बाल अच्छा होता, लेकिन जीवन बर्बाद। चला बाल चला गया, बाल बाल बच गया, जान तो।
ये देखो जीवन का एग्जाम्पल दे रहा हूं। आप सोच रहे हो मुझे कन्वीनियंट नहीं है, मुझे कोई है नहीं, मुझे कोई रिश्तेदार है नहीं। कोई नहीं होने से प्रभु आपको पकड़ लेता है। कोई होने से तुम छुप के छिपके रहते हो उसके साथ। अरे मेरा चाचा है, मेरा चाची है, मेरा दादा है, दादी है, नाना है, नानी है, मेरे ये है वो है, बहू है, सास है, सबके साथ लपटे के रहेंगे, प्रभु के लिए टाइम नहीं मिलेगा। परमेश्वर आपको अलग करके आपके साथ बात करेंगे। यहां लिख रहे होशिया की किताब में, कहां चला गया तेरा लवर्स? इसराइल से परमेश्वर पूछ, कहां चला गया तेरे देवी देवता जिसको तुम पूजा पाठ कर रहे थे, कहां बचने नहीं आया? तो जंगल में पड़े हो, मुझे पुकारो, मेरे पास सॉल्यूशन है। हर तारे को नाम से बुलाने वाला हूं, हर तारे को लाइन पर लगाने वाला हूं, हर तारे मेरे बातों को मानता है। ऐसा कौन है मेरे समान? तुम क्यों कह रहे हो? वहां पर आगे बढ़ोगे Isaiah का चालीस में वो कह रहे हैं, सत्तावीस वचन ट्वेंटी सेवन,
हे याकूब, तू क्यों कहता है, हे इस्राएल, तू क्यों बोलता है, मेरा मार्ग यहोवा से छिपा हुआ है, मेरा परमेश्वर मेरे न्याय की कुछ चिंता नहीं करता।
छिपा हुआ है। हम्म। यही है आज काफी लोगों की मन की तमन्ना है, यही सवाल है, लोगों की मन की बात है। यहाँ एक प्रतिनिधि होकर इसराइल बता दिए, इंसानियत यही बोलते हैं, परमेश्वर हमारा न्याय का चिंता, हमारा मार्ग उसके छिपे हुए हैं, नहीं देख रहा है। कहाँ है परमेश्वर? परमेश्वर होता ऐसा क्यों होता है? जब मेरा रैगिंग हो रहा था, परमेश्वर को मालूम है कि नहीं? मालूम था कि नहीं? मुझे बचाने के लिए स्वर्गीय दूत को भेजा है कि नहीं? स्वर्गीय दूत को भेजा, यहाँ भेजा। जो जब कुमार अन्ना आया वही स्वर्गीय दूत है। बाद में अंड्रो अन्ना आया, महेंद्र अन्ना आया, वो सब अन्ना से भी, भी रिसेंटली बात किया मैंने, महेंद्र अन्ना से, एंड्रो अन्ना से, वो लोगों को मैंने धन्यवाद किया। अन्ना अच्छा हो गया, आप मुझे प्रभु में लेकर आया। हम जंगल में है, हम लोगों को खाना खिला रहे हैं, वो मंगल में है, खाना खा करके क्या हो रहे हैं? वो भी सो रहे हैं। क्या अच्छा है? कौन सा अच्छा है? हाँ, एक आदमी बोले इधर आना चाहिए, तमिलनाडु में क्वालिटी लाइफ बढ़िया है, इधर सेटल होना है, वहां कहां जाएगा। मैंने बोला देखो सुनो, मेरे दर्शन आपको समझ में नहीं आएगा। मैं जिस जंगल में रहता हूं वहां की क्वालिटी ऑफ लाइफ को मेरे को बढ़ाना है। साउथ में जाकर मेरे क्वालिटी ऑफ लाइफ को बढ़ाना नहीं है, जंगल में जाकर लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ को मुझे बढ़ाना है। भले पचास लोगों के जीवन में प्रभाव डालूंगा, भले सौ लोगों के जीवन में प्रभाव डालूंगा, जिंदगी भर Mahima AG वाला, मैं ट्यूब भी खोलो, कुछ भी खोलो, यही दर्शन मेरे से आग जैसे आपके अंदर डाल दे रहा हूं। दूसरे लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ को मुझे क्या करना है? बढ़ाना है। जंगल में जाओ, इसलिए ऐसे मतलब तुरंत जाके गिर फारस में जाकर शहर का काना मत बनना। समझ लो आत्मिक चीजों को आत्मिक ढंग से समझ लो। ऐसे लोगों के पास जाना निराश में है, उनके क्वालिटी ऑफ लाइफ को बढ़ा के बढ़ा के आपकी स्पिरिचुअल लाइफ बढ़ेगा। क्यों मेरे आगे वान क्यों पीछे रह गए भाई? जरूर वो लोग प्रभु के बच्चे हैं, लेकिन क्या हुआ? प्रभु के पास थे, प्रभु का कुछ नहीं थे, वो लोग नीचे थे। अच्छा इंजीनियरिंग पढ़ लिया, नौकरी पा लिया, अच्छा खासा बंगला बना दिए, बच्चे लोगों को पढ़ा करके। एक तो बोलते थे मेरे एक लड़का अमेरिका में, एक लड़का ये है, वो कर दिया, ये कर दिया, बहुत ढींगे मार रहा था। मैंने पूछा महेंद्र अन्ना आप प्रभु के लिए क्या कर रहे हो? <laughs> वो बोला मैं सैम्पी चर्च में जा रहा हूँ, मुझे अच्छा खाना मिल रहा है। यही है पचास साल की क्रिस्ती, शर्म नहीं है ऐसा बोलने के लिए। मेरा बच्चा ये है, मेरा बच्चा ये है। भाई मैं भी बोल सकता हूं मेरा बेटी गेल में ये मैनेजर है, ये मैनेजर है, कुछ नहीं, एक घास है। गेल भी घास है, गेल का मैनेजर पोस्ट फूल है। आज एक क्षण भर में कुछ भी निकल रहेगा भी, एक धरती कम काफी है, सब प्लांट को चुकना चूर कर डाले। घमंड मत करो, एक आत्मिक इंसान आत्मिक ढंग से बातें करो यार, सब व्यर्थ बात है। लिख रहे हैं सारे देशवासी शून्य से भी कमी है। पढ़ोगे அவர்கள் சூன்யத்திலும் குறைவா இருக்காங்களாம்। मतलब क्या है? नेगेटिव या नेगेटिव रख करके ढींगे मार रहे हो। भी एमटेक किया, पीएचडी किया, नेगेटिव करो, लेकिन उसमें से प्रभु के महिमा नहीं हो रहा, क्या फायदा यार?
तेरे नौकरी से, तेरे पढ़ाई से, तेरे कमाई से परमेश्वर की महिमा मिलना चाहिए। यहाँ पर यही बता रहे, तराई भर दी जाए, ये भर दी जाए किस लिए? आगे बढ़ोगे तो पता चलेगा। पांचवी आयत में चालीस का पांच,
तब यहोवा का तेज प्रगट होगा।
हम्म, तो प्रकट होगा। या इसके लिए बढ़ रहे हैं आप, अपने डिंगे मारने के लिए नहीं है। मैंने ये कर दिया, वो कर दिया। एक जमाने में दौड़ कर आते थे, हर दिन आते थे मेरे पास, कैसे हो अगस्टिन, कैसे तुम्हारा जीवन कैसे चल रहा है। मैं तो हर दिन गिरे हुआ रहता था, वो लोग आ जाते थे, मैं <laughs> उठ जाता था। उस समय में फोन नहीं है, नहीं तो मेरे भैया का फोन करते, फोन तो था नहीं। आजकल फोन बगैर लोग रह नहीं पा रहे हैं, फोन था नहीं बिल्कुल, लटरे होता था, लटर भी कभी दो महीने में एक बार कभी आ जाते हैं मले में तो। लेकिन ऐसा जो उत्साहित से रहने वाले आदमी अपने महिमा के लिए चला गए हैं। यहाँ बोल रहे हैं तब प्रभु की तेज प्रकट होगी, परमेश्वर की महिमा होगी। अगर आपका जीवन के द्वारा प्रभु आपका उठाए, आपको आगे बढ़ाए, आप सोच लेना, अभी से सोच लेना, माई ट्यूब भी बनाएँगे हम, चर्च बड़े बड़े काम भी करेंगे, बाद में डिंगे मारने के लिए नहीं है, अरे हमने कर दिया बोलने के लिए नहीं, किसके लिए? प्रभु की महिमा होना चाहिए। प्रभु की महिमा के लिए हमको बनाए गए हैं। जंगल में परमेश्वर के मार्ग तैयार हो जाएगी। कितने भी समस्या क्यों न हो, कितना भी रफ लोग क्यों न हो, डायमंड कैसे बनता है मालूम है? कोई काम किया डायमंड में? रफ देखा, कितनी घिसा घिसा कर उसको चमका देते हैं। हम्म, एक लड़का था हमारे इधर राजेश करके, वो वहां पर काम कर रहे थे थोड़ा दिन, अभी पता नहीं कहाँ है। बोलते थे ऐसे ऐसे इतना फैसेट्स होते हैं, घिसता है, देखने में अच्छा लगता है। आप ऐसे ही परमेश्वर के लिए एक डायमंड हो, डायमंड हो। आप अपने बारे में इस ढंग से नहीं सोचोगे, कचरा में पड़ा रहोगे। काम करने दो, काम करेगा तेज, प्रभु का तेज प्रकट होगा। आइए हम खड़े हो जाएँगे, परमेश्वर के नाम की महिमा करेंगे। थके हुओं को बल देता है, शक्तिहीनों को सामर्थ्य देता है। तेरे न्याय की चिंता प्रभु जरूर करेगा, तेरा मार्ग उससे छुपा नहीं है। परमेश्वर सब जानता है, आपका जीवन को बनाने वाले परमेश्वर। हालेलुया। तेरे न्याय की चिंता प्रभु जरूर करेगा। तेरे न्याय की चिंता प्रभु जरूर करेगा। तेरा मार्ग उससे छिपा नहीं है, तेरा सब कुछ वो जानता है। तेरा मार्ग उससे छिपा नहीं है, तेरा सब कुछ वो जानता है। तके वो को वो बल देता है, शक्तिहीनों को साम देता है। थके हुओं को वो बल देता है, शक्तिहीनों को साम देता है। प्रभु की हुजूरी में जो प्रतीक्षा करते हैं, प्रभु की हुजूरी में जो प्रतीक्षा करते हैं, उकाब की नाई नया बल पाकर पंख फैला कर ऊपर उड़ेंगे। उकाब की नाई नया बल पाकर पंख फैला कर ऊपर उड़ेंगे। थके हुओं को वो बल देता है, शक्तिहीनों को साम देता है। थके हुओं को वो बल देता है, शक्तिहीनों को साम देता। आमीन। वो सनातन परमेश्वर पृथ्वी भर का सृजनहार, वो नहीं थकता, हिम्मत न हारता, उसकी बुद्धि अगम्य है। आइए हम प्रार्थना करें।
स्वर्गीय पिता, हम आपको धन्यवाद करते हैं। आप कितना महान है प्रभु, उसको समझने के लिए आप हमें मदद कीजिए, आप अनुग्रह कीजिए प्रभु। हमारे जीवन में अपना अपना समस्या को, हमारा गड्ढाओं को, हमारा कमी गिट्टियों को हम देखते देखते थक न जाएं प्रभु। आपकी हुजूरी में बाट जोते रह कर आपकी महिमा को हम देख कर आपका वचन के अंदर जो प्रभु सामर्थ्य है उसको पाकर, नया बल पाकर उकाब के समान उठते जाने के लिए हमें मदद कीजिए प्रभु। जगह हम अभी आज गए उससे हम नीचे नहीं जाना गए। दिन बढ़ते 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 प्रभु हम नया बल पाकर महिमा से महिमा, महिमा को ऊपर महिमा, अनुग्रह को ऊपर अनुग्रह पाकर प्रभु हम सियोन में आपके समूह में प्रभु हम आने तक हमारे जीवन में आप काम कीजिए प्रभु।
न प्रभु एक नम्रता के साथ हमेशा सीखने के लिए हमें मदद कीजिए। हमारा हर एक का जीवन में जो मकसद के लिए प्रभु आपने बुलाया है, एक एक भाई बहन का जीवन में वो पूरा होना ही लाइफ का सक्सेस है। और हम इस जीवन में जो भी हम करेंगे, अचीव करेंगे, जो भी पढ़ाई, जो भी नौकरी, जो भी पैसा, कितना भी हम करेंगे प्रभु वो सक्सेस नहीं है। लेकिन आप हमारे लिए जो राह रखे गए, जो मकसद रखे गए, वो जो भी छोटा हो सकता है, वो बड़ा भी हो सकता है, उसको हमारे जीवन में पूरा करना ही सक्सेस है प्रभु। वो ऐसे अब देखते हैं। इसलिए हमारा प्रिय भाई बहन बच्चों लोग, छोटे बच्चों से लेकर सबको प्रभु आपके हाथ में हम समर्पण करते हैं। अपना अपना ट्रैक में अपना अपना मकसद प्रभु पूरा करने के लिए एक एक को नया बल से भर दीजिए, नया अनुग्रह से भर दीजिए। अपना अपना बुलाहट को पूरा करने के लिए प्रभु सक्सेसफुली अपना जीवन को खत्म करने के लिए हमारा हर एक भाई बहन का जीवन में पवित्र आत्मा काम कीजिए। Mahima AG कलिसिया एक शोभामय कलिसिया बन जाए। हम प्रभु एक एक आपकी महिमा को प्रकट करने वाले बन जाए प्रभु। हम आशीष करते हैं, आइए भाई बहन को हम आशीष करते हैं प्रभु। हमारे जीवन में शायद हम उत्तर भारत में ऐसे जगह में हम रह सकते हैं, फिर भी हमारा द्वारा प्रभु हम सुसमाचार किसी को सुनाते हैं, उसके द्वारा एक एक परिवार सूखेपन से हरियाली बना, बन, बन के लिए, बनाने के लिए वो ऐसे आते हुए हरियाली, हरियाली बनते बनते देखते हुए हमारा जीवन में तृप्त होने के लिए मदद कर प्रभु। प्रभु का, प्रभु के बच्चे लोग आपके नाम से सब कुछ छोड़कर, अपना धर्म, अपना रिश्तेदार सब कुछ छोड़कर जो जो आए हुए हैं, एक एक के लिए प्रार्थना करते हैं। एक एक का क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ जाए, एक एक को आशीष मिले, हालेलुया, एक एक के बच्चे लोगों को आशीष मिले, जीवन में सब भरपूरी से पाने के लिए मदद कर प्रभु। प्रभु आपने वायदा किया है, आपको प्रभु ढूँढने वालों वाले कभी भी लज्जित नहीं होंगे। वो लोग के लिए कुछ कमी का बट्टी नहीं रहेगा। शेर का बच्चे लोग को भी भूखा रहेंगे, लेकिन आपके, आपको ढूँढने वालों को कभी भी वो लोग लज्जित नहीं हो जाएँगे। प्रभु एक एक भाई बहन को सिर को उठाइए, हमारे जीवन में हमारा सिर, एक एक सिरों को उठाइए प्रभु, ताकि हम आपके पीछे पीछे आगे भी चलते रहें और कई लोगों को, लोगों के जीवन को मंगल बनाने वाले बनाइए प्रभु। हम हर एक आपके लिए काम करें, हर एक, हर एक अपना काम करने का जगह में, पढ़ने का जगह में, जगह जगह हम जाते हैं आते हैं, हमारे द्वारा जीवन यीशु मसीह का जोए जीवन दूसरों की ओर बगाने के लिए और उनको छुड़ाकर उनको मंगल बनाने के लिए हमारा अंदर जो अभिषेक ताकत है, जीवन है, वो कार्य करें। आइए एक एक को मैं आशीष करती हूँ। इस आराधना को आशीष किया हम धन्यवाद करते हैं। यीशु मसीह के पवित्र नाम से मांगते हैं पिता, आमीन,
आमीन। हमारा पिता परमेश्वर का प्रेम, पुत्र यीशु मसीह का अनुग्रह है, पवित्र आत्मा का संगति हम सबके साथ हमेशा बना रहे हैं। आमीन।
आमीन।